आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन यहाँ पे हमसे पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो पहला स्टेटमेंट यहाँ पे बोल रहा है कि बीटी कॉटन के अंदर ये जो बीटी है ये इंडिकेट करता है कि एक जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म जो है वो BIOTECHNOLOGY में प्रोड्यूस होता है, ठीक है। तो ये हमारा स्टेटमेंट बिल्कुल गलत होगा क्योंकि बीटी कॉटन के अंदर ये जो बीटी है ये एक्चुअली क्या इंडिकेट कर रहा है, ये जो बीटी कॉटन है ये बेसिकली क्या है, एक जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है, ठीक है। अब ये जो क्रॉप है ये प्रोड्यूस किस तरह से हुई है, बायोटेक्नोलॉजिकल मेथड्स के थ्रू ये प्रोड्यूस हुई है, और ऑर्गेनिज्म जो अपने खुद के इंसेक्टिसाइड्स प्रोड्यूस करते हैं, ये ऑर्गेनिज्म अपने खुद के इंसेक्टिसाइड्स प्रोड्यूस करते हैं। अब यहाँ पे जो बीटी है इससे हमारा क्या मतलब है, बेसिलस थुरिंजिएंसिस, बेसिलस थुरिंजिएंसिस ये बेसिकली स्ट्रेन है बैक्टीरिया का, ये बैक्टीरिया प्रोड्यूस करता है क्रिस्टल्स इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन के। तो यहाँ पर बीटी इस चीज के लिए स्टैंड करता है, तो यानी कि ये स्टेटमेंट हमारा इनकरेक्ट हो जाता है। सेकेंड स्टेटमेंट हमारा क्या कह रहा है, सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन जो है वो इन्वॉल्व करती है दो कंप्लीट प्लांट सेल के फ्यूजन को, जिसके अंदर डिजायर्ड जीन जो है वो कैरिड है। तो क्या होता है सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन के अंदर, क्या होता है यहाँ पे, अब जो ये सोमैटिक, यहाँ पे हम सेकेंड स्टेट सेकेंड ऑप्शन को डिस्कस कर रहे हैं, सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन को हम एक और नाम से जानते हैं, we can also say parasexual hybridization, parasexual hybridization. ये बेसिकली एक क्लासिकल ब्रीडिंग टेक्निक होती है प्लांट्स के लिए। इसके अंदर इन्वॉल्व होता है हाइब्रिडाइजेशन, या मैं कहूँ क्रॉसिंग प्योर लाइंस की, ठीक है। यानी कि यहाँ पे पहले प्योर लाइन की क्रॉसिंग होती है, देन आर्टिफिशियल सिलेक्शन होता है जिससे कि प्रोजेनी प्रोड्यूस होती है डिजायरेबल ट्रेट्स के साथ। यहाँ पे फ्यूजन जो होता है वो किसका होता है, होल सेल का ना होके प्रोटोप्लास्ट का होता है, ठीक है। सेल का जो प्रोटोप्लास्ट होता है उसका फ्यूजन होता है इसके अंदर यहाँ पे।
तो यानी कि ये स्टेटमेंट हमारा इनकरेक्ट है। थर्ड स्टेटमेंट पे चलते हैं। थर्ड स्टेटमेंट बोल रहा है the anticoagulant hirudin is being produced from transgenic Brassica napus seed. ठीक है, तो अब हम यहाँ पे थर्ड स्टेटमेंट डिस्कस करते हैं। हायरुडीन के बारे में ये स्टेटमेंट है। तो अब हायरुडीन के केस में क्या है, ये एंटीकोगुलेंट हायरुडीन है। ठीक है, यहाँ पे क्या है कि सबसे पहली बात तो एंटी कोगुलेंट होते क्या हैं। एंटीकोगुलेंट हम उनको कहते हैं जो ब्लड को पतला करते हैं। ठीक है, ब्लड थिनिंग सब्सटेंसेस। ठीक है, अब ब्रासिका नेप्यूस, ब्रासिका नेप्यूस जो है वो एक ट्रांसजेनिक वैरायटी है मस्टर्ड की। इसके जो सीड्स होते हैं वो यूज होते हैं, इसके सीड्स यूज होते हैं ऑयल बनाने के लिए, और वो ऑयल एंटीकोगुलेंट हायरोडीन में रिच होता है। ठीक है, तो यानी कि ये स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है। देन फोर्थ स्टेटमेंट पढ़ते हैं। फोर्थ स्टेटमेंट हमारी कह रही है कि फ्लेवर सेवर वैरायटी जो होती है टोमेटो की, वो इथाइलिन की प्रोडक्शन इन्हेंस कर देती है, जिससे कि टेस्ट इम्प्रूव होता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो फ्लेवर सेवर टोमेटो वैरायटी है वो डेवलप होती है, जिसके अंदर नेचुरल जीन जो है नेटिव स्पीशी का वो ब्लॉक्ड है। इससे क्या होता है, फ्रूट की ओवर राइपनिंग हो जाती है और इससे फ्रूट जो है फ्रेश और लॉन्गर पीरियड के लिए फ्रेश रहते हैं। ठीक है, तो यानी कि यहाँ पे टेस्ट के अंदर तो कोई चेंज नहीं आ रहा, तो इसलिए फोर्थ ऑप्शन हमारा यहाँ पर गलत हो जाता है। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड।
Class 6-12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।